सुप्रभात मित्रों, स्वागत है आप सभी का वापस से मेरे ब्लॉग पे। काफ़ी दिन बाद आज जो है ऑनलाइन आया हूँ। एक्चुअल में क्या है कि मैं काफ़ी बिज़ी भी था और हमारे घर का काम जो है बहुत ज़ोरों से चल रहा है और आज जो है मैं खेत तरफ जा रहा हूँ। रात को जो है बहुत तेज़ बारिश हुई थी, तो रात को जो है मैं लगभग हम लोग विजय, मैं और पापा एक बजे के आसपास खेत तरफ वापस आए थे। गहरी नींद में थे फिर भी वापस आए और जितना ढक सकते थे उतना हमने ढका हुआ है। आगे जो है हम हमने जो है कट्टा वट्टा में भर के रखा हुआ था और कुछ धान जो है ऐसी फैला के रखे थे पाल में। बहुत तेज़ बारिश हुई थी, हम पूरा रात एक बजे के आसपास भीगते भीगते हम लोगों ने इकट्ठा किया है। जो साइड में था उस सबको बीच में ला के पाल से ढकने की कोशिश की थी और मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक हमने ढक भी दिया है। कुछ कट्टा वट्टा वगैरह लेके आए हैं जिसमें धान भरे हुए हैं और भी भरना है। विजय के साथ मैं आ रहा हूँ, पापा जो है मीटिंग गए हैं गाँव में, तो मैं दिखाता हूँ। मुझे भी नहीं पता कि कितना भीगा हुआ है, क्या हाल है धान का, मुझे बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि धान को जो है आज हम लोग देने वाले थे, आ, बेचने वाले थे एक दुकान वाले के पास, लेकिन आज बारिश की वजह से मुझे नहीं लगता कि जो कट्टे का धान है वो बाहर निकल पाएगा, कोई भी गाड़ी अंदर घुस पाएगा, ऐसा कुछ लग नहीं रहा है मुझे। आ, वरना हम लोग आज उसको भिजवा देते। तो अब क्या है कि भर भर के रखे रहेंगे, फिर एक एक करके वज़न कर करके निकालते जाएंगे। तो आज तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि बारिश हुई है रात में, तो पूरा ज़मीन जो है गीला है। तो चलिए दिखाता हूँ आप सभी को क्या हाल है मेरे धान का। बाप रे, हमारे धान का हालत एकदम ख़राब। गीला तो नहीं है ना, कहीं कहीं नमी है शायद, हल्का सा नमी है, सूखा भी नहीं था, हार्वेस्टर से कटवाए थे उसी का है। और कुछ इधर कट्टा में भरा हुआ है, क्या चीज़ कट्टा टब तो यहीं पे है। वो देख, ये धान जो है हम लोग ये बड़ा वाला पाल है इसमें रखेंगे ताकि ये यहाँ पे आ जाए। अब विजय, अब जो भी करना है तो इचला करना है।
Three days later.
आज है हमारे यहाँ सेकंड डे। जैसा कि आप सभी को पता था कि हमारे यहाँ धान जो है उस दिन बिल्कुल वो था, गीला वीला था, मतलब सूखा नहीं था अच्छे से, तो धान का जो उठाव है नहीं हो पाया था। तो हमने जो है दो तीन का दो दिन का गैप करके हमने उसको बहुत मुश्किल से सुखाया हुआ है। तो फिलहाल जो सुखा के रखे हुए हैं धान उसको हम लोग पलट रहे हैं, मतलब नीचे का धान ऊपर कर रहे हैं और ऊपर का नीचे। इससे क्या होगा कि नीचे का जो धान सूखा नहीं है वो सूख जाएगा। विजय के साथ जा रहे हैं फ़िलहाल। तो बहुत नुकसान हुआ यार, बारिश भी लगभग दो दिन तक जो है ना रात को एक एक बजे उठ उठ के आए हैं इधर टिकरा तरफ, ताकि जो है धान को आ, बंद कर सकें, पानी से बचा सकें, पाल से बंद कर सकें।
तो अभी जो है वापस आए हैं हम लोग, लगभग अभी सुबह के सात बज के तीन मिनट हुए हैं। विजय के साथ आया हूँ, पापा और चाचा पहले आ चुके थे, उन्होंने अपना काम निपटा के जस्ट अभी निकले हैं। हमारा धान अभी भी खुला पड़ा, बाकी जो है धान को कट्टा कर कर के इधर रखे हुए थे। और बाकी कहाँ है विजू? कट्टा में था वाला, और था ना कट्टा में? हाँ, एक कट्टा में और था धान, वो और था क्या? और था क्या? यही है ना? अच्छा हाँ, कट्टा में था धान, इसको यहाँ पे निकाल के रखे हैं सुखाने के लिए। उधर हमारे पड़ोसी एक है, धान काट रहे हैं बेचारे। तो मतलब ये कट्टा में बहुत सारा था, उसको निकाल के वापस से सुखाने के लिए यहाँ निकाल के रखे हुए हैं। ये सूखा नहीं है अभी प्रॉपरली। वहाँ वो पड़ोस वाले खेत का धान है, ये इस पाल में हमें भी फैलाना है, इसको पूरा पूरा फैलाना है, अभी लगने वाले हैं इसी में। बेचारा विजय बिना कपड़े के यहाँ पे पड़ा हुआ है। <laughs> मैं कैमरे में आना नहीं चाह रहा, है ना? तो ये पूरा इधर फैलाएंगे अपन अभी थोड़ी देर में। तो चलिए मिलते हैं फिर। लेना भाई।
दिमाग खराब न हो।
<laughs> इज्जत खराब है।
लगभग डेढ़ से दो मिनट।
पिछले दो दिन से धान सुखा रहे हैं, सूख नहीं रहा है। दो दिन क्या, लगभग चार से पाँच दिन हो गया है। और मेरे घर का ढलाई होना है, दिखा दूँ। ये मेरा घर जो है ढलाई के लिए तैयार हो चुका है लगभग, लेकिन इसकी ढलाई अभी तक नहीं हुई। ऊपर से बारिश रोज़ होते जा रही है, जिसकी वजह से धान नहीं सूख पा रहा है। साला दिमाग समझ से बाहर है। ऊपर से तीन चार दिन से मैं भी डिप्रेशन में हूँ, पता नहीं क्या चल रहा है mere life Me, पूरी वाट लगी हुई है। मतलब एक साथ बहुत सारा काम आ चुका है। धान की जो है सुखा, धान को सुखाना भी है, मुश्किल से हार्वेस्टर से धान वगैरह कटवाए थे, नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ, कई ज़्यादा हुआ। और उसके अलावा जो है धान सूखा नहीं है, क्या बोलूँ यार, समझ से बाहर है। देखते हैं परसों जो है ढलाई होगी, ऐसा लग रहा है। ढलाई वगैरह होगा तो उसके लिए व्लॉग लेके आऊँगा। चलिए।